नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं Buxar Khabar. डेली newsbulletin में आपका स्वागत है। इसके मुख्य प्रायोजक हैं आर के ज्वेलर्स, आकर्षक आभूषणों के विश्वसनीय विक्रेता, यमुना चौक, बक्सर। नजर डालते हैं बुलेटिन की प्रमुख सुर्खियों पर। लाठी डंडे से पीटकर चपटही गांव में निर्वाचित प्रतिनिधि की हत्या। कुरानसराय इलाके में छह लाख रुपए मूल्य का गांजा बरामद। गांव पहुंचा सेना के जवान का शव, माहौल हुआ गमगीन। नाच देखने वालों ने लड़की के पिता पर किया हमला, छह नामजद। ऐतिहासिक पौराणिक स्थलों का होगा विकास, विरासत समिति ने किया निरीक्षण। सड़क दुर्घटना में घायल लोगों को अस्पताल पहुंचाने वालों को मिलेंगे दस हजार। जन वितरण प्रणाली के तहत शुरू हुआ जून माह के राशन का वितरण। नगर निकाय चुनाव वाले क्षेत्रों में पाँच एवं छह जून को होगा शस्त्रों का सत्यापन। खबरें विस्तार से के प्रायोजक हैं कामधेनु नेक्स, नए जमाने की मजबूत सरिया। जिंदल पैंथर सीमेंट एवं सरिया के मुख्य विक्रेता गंगा सागर बिल्डिंग मटेरियल गोलंबर बक्सर एवं सिमरी। संपर्क करें नीचे दिए गए इन नंबरों पर। रविवार को धनसोई थाना क्षेत्र के चपटही गांव में उप सरपंच की कुछ लोगों ने लाठी डंडे से पीटकर हत्या कर दी। मृतक सत्यनारायण राम चपटही गांव के रहने वाले थे और एक सक्रिय राजनीतिक व्यक्ति थे। सूचना के अनुसार उनकी हत्या क्यों हुई, इस मामले में पुलिस तो कुछ नहीं बोल रही है, लेकिन स्थानीय लोगों की माने तो गांव के ही दलित समुदाय और भुइयां समुदाय के बीच कुछ दिन पहले विवाद हुआ था। उस मामले में उन्होंने आगे बढ़कर हस्तक्षेप किया। धनसोई पुलिस ने एफआईआर नहीं की तो पीड़ित पक्ष को लेकर एसपी के यहाँ आ गए। हालांकि वे स्वयं दलित समुदाय से थे, लेकिन उनकी बिरादरी के लोग उनसे नाराज़ हो गए और उन उसी घटना के प्रतिशोध स्वरूप कुछ लोगों ने सुनियोजित तरीके से उनके ऊपर रविवार की दोपहर हमला कर दिया, लाठी डंडे से पीट कर उनकी हत्या कर दी। घटना के बाद शव पोस्टमार्टम के लिए भेजा गया। देर शाम तक इस मामले की गंभीरता को देखते हुए सदर डीएसपी समेत आसपास के कई थानों की पुलिस, मसलन इटाढ़ी, राजपुर आदि की टीमें वहां पहुंची, लेकिन इसकी प्राथमिकी दर्ज नहीं हुई। सत्यनारायण राम की मौत अपने आप में एक चुनौती है, क्योंकि भरी दोपहरी में लाठी डंडे से पीटकर निर्वाचित प्रतिनिधि को मारना कानून को चुनौती है। बुलेटिन की दूसरी सुर्खी है, कुरान सराय थाने की पुलिस ने शनिवार की रात गश्त के दौरान चौगाई कुरान मार्ग से पैंसठ किलो गांजा बरामद किया। हालाँकि यह गांजा एक सुनसान जगह पर बोरियों में भरकर छिपाया गया था। चार बोरियों में बरामद इस गांजे की कीमत लगभग छह लाख रुपए के आसपास आंकी जा रही है, लेकिन इस मामले में अभी तक कोई तस्कर गिरफ्तार नहीं हुआ है। बुलेटिन की तीसरी सुर्खी है, सेना के जवान का शव बीते दिन गाँव पहुँचा तो वहाँ मातम का माहौल छा गया। मृतक कैलाश चौबे जिनकी उम्र छप्पन वर्ष थी, आप यहाँ इनसेट में उनकी तस्वीर देख पा रहे हैं। ये आप आसाम के दीमापुर हेडक्वार्टर में तैनात थे। हृदय गति रुक जाने के कारण गुरुवार को इनका निधन हो गया। इनका शव इनके पैतृक गाँव राजपुर के थाना के तिवाय गाँव रविवार की सुबह पहुँचा। गाँव के सभी लोगों ने मिलकर उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित की। बुलेटिन की चौथी सुर्खी भी राजपुर थाना क्षेत्र से ही जुड़ी हुई है। थाना के हेठुआ गाँव में एक जून की रात रमाकांत चौबे की बेटी की बारात दूसरे गाँव से आई थी। नाच के दौरान कुछ स्थानीय लोगों ने उपद्रव किया। रमाकांत चौबे ने उन्हें डांट फटकार कर वहाँ से भगाया। इसी घटना के प्रतिरोध स्वरूप उन लोगों ने घात लगाकर रात के वक्त जब लड़की के पिता घर से बाहर निकले तो उनके ऊपर हमला कर दिया। रविवार को जब सदर अस्पताल में वे स्वस्थ हुए तब उनकी प्राथमिकी पर गाँव के ही छह लोगों के विरुद्ध नामजद प्राथमिकी दर्ज की गई है। बुलेटिन की पांचवी सुर्खी है, बक्सर के ऐतिहासिक स्थलों का बीते दिन विधानसभा की विरासत समिति ने निरीक्षण किया। इसके अध्यक्ष प्रेम कुमार भाजपा नेता थे। उनके साथ दो अन्य विधायक, राजपुर के विधायक विश्वनाथ राम आदि शामिल थे। इन लोगों ने अहिल्या धाम, ब्रह्म ब्रह्मेश्वर धाम आदि का निरीक्षण किया और जिला प्रशासन को निर्देश दिया पौराणिक ऐतिहासिक स्थलों के रख रखाव पर ध्यान दिया जाए, वहां साफ सफाई एवं रास्तों को अतिक्रमण मुक्त किया जाए। बुलेटिन की छठी सुर्खी है, सड़क दुर्घटना में घायल लोगों को अगर आप अस्पताल पहुंचाते हैं तो आपको सरकार दस हज़ार रुपये तक का इनाम देगी। हालाँकि आपको यह इनाम बार बार नहीं मिलेगा और कैसे मिलेगा यह जानने के लिए आपको परिवहन कार्यालय से संपर्क करना होगा। बुलेटिन की सातवीं सुर्खी है, जन वितरण प्रणाली के तहत राशन कार्ड धारकों को जून माह का राशन वितरित किया जा रहा है। जिला प्रशासन ने यह सूचना लोगों की जानकारी के लिए मीडिया को उपलब्ध कराई है। जून माह के राशन का वितरण तीन जून के बाद से ही प्रारंभ कर दिया गया है। ऐसा न हो लोगों को विक्रेता यह जानकारी देकर गुमराह करें कि अभी तक उन्हें आवंटन ही प्राप्त नहीं हुआ है। इसी को ध्यान में रखकर यह सूचना जनहित में जिला प्रशासन द्वारा जारी की गई है। बुलेटिन की आठवीं सुर्खी है, डुमरांव नगर परिषद क्षेत्र एवं इटाढ़ी नगर पंचायत क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले वैसे लोग जो लाइसेंसी शस्त्र धारक हैं उन्हें अपने शस्त्रों का सत्यापन करा लेना होगा। इसके लिए दो दिन की तिथि निर्धारित है, पाँच एवं छः जून। अपने थाने में वे अंचल पदाधिकारी की मौजूदगी में शस्त्र का भौतिक सत्यापन कराएंगे। इसके लिए जिला शस्त्र पदाधिकारी के कार्यालय से विधिवत सूचना जारी कर दी गई है। आपको पुनः बता दें, डुमरांव एवं इटाढ़ी नगर क्षेत्र को छोड़कर अन्य किसी को सत्यापन की आवश्यकता नहीं है। अब चलते चलते आपके लिए छोटी सी सूचना, प्रत्येक रविवार को Buxar Khabar दिव्य दर्शन नाम से एक साप्ताहिक कार्यक्रम प्रस्तुत करता है, जिसमें आप देश के विभिन्न मंदिरों का दर्शन लाभ प्राप्त कर सकते हैं। आज की बुलेटिन बस इतना ही। हमारे साथ अंत तक बने रहने के लिए आप सभी को धन्यवाद।